खाक थी और जिस्मो जां कहते रहे, चंद ईंटों को मकां कहते रहे। नमस्कार, मैं हूँ राजीव और आप देख रहे हैं GhumtaHuaAaina. मोदी सरकार के चार साल पूरे हो चुके हैं। इस दौरान देश में बहुत कुछ बदला, लोगों की सोच, नजरिया और राजनीति के तौर तरीके भी। 2014 के आम चुनाव में प्रचार के दौरान मोदी जी आशावाद का पाठ पढ़ाते थे। आधे पानी से भरे गिलास को पूरा भरा बताते थे। उनका कहना था कि ये गिलास आधा पानी से भरा है और बाकी आधा हवा से। शायद इसीलिए शायर सागर मेहदी ने ऐसी सोच वालों के लिए ही कहा है कि खाक थी और जिस्मो जां कहते रहे, चंद ईंटों को मकां कहते रहे। जी हाँ, आशावादी यानी आप्टिमिस्टिक होना अच्छी बात है, लेकिन छद्म आशावाद यानी झूठी आस बंधाकर तो न खुद चला जा सकता है, न देश को चलाया जा सकता है। बहरहाल, भाजपा के चार सालों में देश का कुछ बना या नहीं, मोदी जी ब्रांड जरूर बन गए। चार साल पहले किए वादों ने उन्हें भाजपा के लिए एक कामयाब ब्रांड बना दिया। आइए पहले देखते हैं कि मोदी जी के कुछ खास वादे क्या हैं।
अच्छे दिन, अच्छे दिन, वाह।
जी हाँ, ये नारा मोदी जी की सभाओं में बहुत गूंजा था। उस वक्त देश की जनता को यह आस बंधाई गई थी कि विदेशों में जमा काला धन वापस लाएँगे और इसका एक हिस्सा ईमानदार लोगों को दिया जाएगा। कहा गया कि सबके खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए जमा होंगे। गरीबी से त्रस्त जनता ने पंद्रह लाख पाने के फेर में नरेंद्र मोदी के हाथों देश सौंप दिया।
अरे एक बार ये जो चोर लुटेरों के पैसे विदेशी बैंकों में जमा है ना, उतने भी हम रुपये ले आए ना, तो भी हिंदुस्तान के एक एक गरीब आदमी को मुफ्त में पंद्रह बीस लाख रुपए यूँ ही मिल जाएगा। इतने रुपये।
तो सुना आपने, मोदी जी ने कहा था कि विदेशी बैंकों में खाते हैं जिनकी पाई पाई मैं वापस लाऊँगा। देश के गरीबों का पैसा विदेशी बैंकों की तिजोरियों में बंद नहीं होने दूँगा। भाजपा का दूसरा बड़ा दावा था बेरोजगारी दूर करने का। हर साल दो करोड़ नौकरियों का लुभावना वायदा मोदी जी ने किया था। 2014 में पेट्रोल डीजल के दाम बेतहाशा बढ़ रहे थे। इस पर यूपीए सरकार को घेरने का काम भी भाजपा और मोदी जी ने किया था।
साल का रिपोर्ट कार्ड के कुछ ही घंटों में उन्होंने देश में जिस प्रकार से पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए, ये दिल्ली सरकार की शासन चलाने की नाकामयाबी का जीता जागता सबूत है।
भाजपा का चौथा बड़ा वादा अर्थव्यवस्था को लेकर था कि महंगाई कम होगी और विकास दर बढ़कर 10 फीसदी तक हो जाएगी। नरेंद्र मोदी का पांचवां प्रमुख दावा था महिलाओं की सुरक्षा का। 2014 के चुनावों के थोड़ा पहले ही निर्भया कांड हुआ था, जिस पर कांग्रेस को घेरने का काम भाजपा ने किया था। किसानों और खेती की दशा सुधारने का वादा कर भाजपा सत्ता में आई थी। तब यूपीए की आलोचना में भाजपा ने प्रचार किया था कि इनके शासन में जय जवान जय किसान का नारा मर जवान मर किसान में बदल चुका है। नरेंद्र मोदी का सातवां वादा जवानों की शहादत पर था कि उनके शासन में पड़ोसी को कड़ा सबक सिखाया जाएगा और सीमा पर हमारे जवान यूं ही शहीद नहीं होंगे। एक के बदले दस सीट लाने जैसी बात की जाती थी। भाजपा ने भारत को विश्वगुरु बनाने का वादा भी किया था। शिक्षा के क्षेत्र में आमूलचूल बदलाव की बात कही थी। मोदी जी का नौवां वादा था सबके लिए पक्का घर, हर घर में पानी और बिजली पहुंचाने का वादा। बुलेट ट्रेन चलाने का वादा भी मोदी जी ने किया था। इसके अलावा भी और कई वादे नरेंद्र मोदी ने सत्ता में आने के लिए किए थे, जैसे सबका साथ सबका विकास को जनता ने ये समझा कि इसमें दलितों, अल्पसंख्यकों, पिछड़ों को साथ लाने और विकास करने की बात है। देश के कई शहरों को स्मार्ट सिटी बनाने की बात की गई। भाजपा की राजनीति के मुख्य मुद्दों में से एक राम मंदिर निर्माण रहा है और 2014 के चुनाव में भी इसके निर्माण का वादा किया गया था। भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाना, बुनियादी ढांचे में सुधार, विज्ञान तकनीकी का विकास, स्वच्छ भारत, ऐसे कई वादे भाजपा और नरेंद्र मोदी ने किए थे। तो वादों की फहरिस्त लंबी चौड़ी है, जिन्हें एक जगह समेटना कठिन है। इन वादों के दम पर सत्ता में आई मोदी सरकार को चार साल हो चुके हैं और वह दावा कर रही है कि उसने इन वादों को पूरा किया। सबका साथ सबका विकास का नारा अब देश का बढ़ता जाता विश्वास साफ नियत सही विकास में बदल चुका है। इस नए नारे के बैनर तले कुछ नए दावे किए गए हैं। आइए जरा एक नजर उनके दावों पर भी डालें। तो साफ नियत सही विकास के दावे के साथ मोदी सरकार युवाओं को फोकस करते हुए पहला दावा करती है और कह रही है कि युवा ऊर्जा से बदल रहा है देश। जनधन योजना, उज्ज्वला योजना, स्वच्छ भारत मिशन योजना, सौभाग्य योजना और प्रधानमंत्री आवास योजना, ऐसी योजनाओं को बदलता जीवन संवरता कल के तहत पेश किया है मोदी सरकार ने। गरीबों को घर, ग्रामीणों को सड़क, राष्ट्रीय राजमार्ग, एसी ट्रेन और हवाई जहाज में सफर को तरक्की की रफ्तार कहा जा रहा है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, एससी एसटी एक्ट को मजबूत बनाना, पिछड़ों के लिए शिक्षा का प्रावधान, मुद्रा योजना आदि को पिछड़े वर्गों की सरकार कहकर प्रचारित किया जा रहा है। इसके अलावा किसानों की संपन्नता हमारी प्राथमिकता, तेज गति से बढ़ती अर्थव्यवस्था, भ्रष्टाचार पर लगाम, पारदर्शी हर काम, अच्छा स्वास्थ्य अब सबका अधिकार, विकास की नई गति, नए आयाम, नारी शक्ति, देश की तरक्की और दुनिया देख रही है एक न्यू इंडिया। ऐसे तमाम दावे कर बताया जा रहा है कि देश में चहुमुखी विकास हो रहा है।
तो मोदी सरकार के वादे और दावे अपनी जगह हैं। आइए अब देखें इनकी हकीकत क्या है। हर साल दो करोड़ नौकरियों का सपना मोदी जी ने देश के युवाओं, बेरोजगारों को दिखाया था, जो बाद में स्वरोजगार से होते हुए पकौड़े तलकर आजीविका कमाने तक पहुंच गया। आंकड़ों में देखें तो रोजगार के क्षेत्र में मोदी सरकार विफल साबित हुई है। श्रम मंत्रालय के आंकड़े बताते हैं कि देश में हर रोज 550 नौकरियां खत्म हो रही हैं। स्किल इंडिया की बात भी खोखली साबित हुई है। स्वरोजगार के मौके खत्म हो रहे हैं। हालत यह है कि भारत दुनिया के सबसे ज्यादा बेरोजगारों वाला देश बन गया है। पिछले कारोबारी साल में उत्पादन, ट्रांसपोर्ट, स्वास्थ्य और शिक्षा समेत आठ क्षेत्रों में सिर्फ दो लाख तीस हजार नौकरियां पैदा हुईं, जबकि देश में हर साल एक करोड़ अस्सी लाख लोग नौकरी की तलाश करने वालों में जुड़ जाते हैं। 2014 में बेरोजगारी की दर तीन दशमलव चार एक प्रतिशत थी, जो 2018 में छह दशमलव दो तीन प्रतिशत हो चुकी है। बात करें पेट्रोल डीजल के दामों पर नियंत्रण की, तो उसकी हकीकत यह है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें 2013-14 में जितनी बढ़ी थीं, उसके हिसाब से बाजार की हालत आज ठीक है, लेकिन फिर भी देश में पेट्रोल डीजल के दामों में आग लगी हुई है। बीते कई दिनों से लगातार कीमतें बढ़ रही हैं और अब तक के शिखर पर हैं। अनुमान है कि 2014 से अब तक हर साल एक्साइज ड्यूटी से सरकार को साढ़े चार हजार करोड़ रुपए की कमाई हुई है। सवाल यह है कि इतना धन आखिर कहाँ गया, क्यों जनता को राहत नहीं मिल रही? महिला उत्पीड़न पर भी भाजपा ने यूपीए सरकार को घेरा था, लेकिन मोदी राज में भी हालत बदली नहीं है, बल्कि उन्नाव, कठुआ, सूरत जैसी घटनाओं के कारण भयावह हुई है। बलात्कार, अपहरण, छेड़छाड़, आत्महत्या के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट के अनुसार 2015 में चौंतीस हजार छह सौ इक्यावन रेप के प्रकरण हुए थे, जो 2016 में बढ़कर अड़तीस हजार नौ सौ सैंतालीस हो गए। हाल ही में बच्चियों के साथ रेप के दोषी को फांसी देने का कानून सरकार ने बनाया है, लेकिन उसका असर देखना अभी बाकी है। भाजपा का वादा था कि वह किसानों की आय को दोगुना कर देगी, लेकिन 2010 से 14 के बीच कृषि विकास दर सालाना 5.2 प्रतिशत थी, जो 2014 से 18 में घटकर 2.4 प्रतिशत रह गई। अक्टूबर 2017 में आईसीएसओ की रिपोर्ट के अनुसार कृषि क्षेत्र की वृद्धि दर घटकर 1.9 प्रतिशत रह गई, जबकि यूपीए सरकार में कृषि क्षेत्र की औसत वृद्धि दर 4 प्रतिशत थी। न किसान को अपनी फसल का उचित दाम मिल रहा है और न ही कोई राहत। भाजपा सरकार के कार्यकाल में किसानों की आत्महत्या की घटनाओं में 45 फीसदी का इजाफा हुआ है। भ्रष्टाचार खत्म करने में नोटबंदी को भले ही मोदी सरकार ने अपना मास्टर स्ट्रोक बताया, लेकिन हकीकत यह है कि भ्रष्टाचार अपनी जगह बरकरार है। न काला धन खत्म हुआ और न नकली नोटों में कमी आई। नोटबंदी के कारण जनवरी से लेकर अप्रैल 2017 तक अकेले 15 लाख लोगों की नौकरियां चली गईं। नए नोट छापने में सरकार पर इक्कीस हजार करोड़ का भार पड़ा, जबकि आरबीआई को 16,000 करोड़ ही वापस मिले। नोटबंदी के कारण जीडीपी पर असर पड़ा और वह सात दशमलव नौ तीन प्रतिशत से घटकर छह दशमलव पाँच प्रतिशत पर आ गई।
जबकि विकास दर के बारे में पिछले चुनाव में दावे किए गए थे कि यह बढ़कर 10 फीसदी तक हो जाएगी। भ्रष्टाचार की बात करें तो बैंकों में धोखाधड़ी के बारह मामले सामने आए, जिनमें जनता को सत्रह करोड़ का नुकसान उठाना पड़ा, जबकि मोदी जी खुद को चौकीदार कहते थे।
मुझे प्रधानमंत्री मत बनाइए, आप मुझे चौकीदार बनाइए, चौकीदार। और भाइयों बहनों, मैं दिल्ली में जाकर के चौकीदार की तरह बैठूँगा और आपको विश्वास दिलाता हूँ, आप ऐसा चौकीदार बिठाओगे, मैं हिंदुस्तान की तिजोरी पर कोई पंजा नहीं पड़ने दूँगा।
नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, ललित मोदी, विजय माल्या जैसे लोग देश के बाहर हैं और सरकार इन्हें वापस नहीं ला पा रही है। यूपीए सरकार पर निशाना साधने के लिए मोदी अक्सर उनकी पॉलिसी को मर जवान मर किसान कहा करते थे, लेकिन उनके कार्यकाल में सीमाएँ लगातार अशांत रही हैं और इसका खामियाजा जवानों की शहादत से चुकाना पड़ा है।
कहाँ गए वो मंत्र जय जवान जय किसान के? आज की कांग्रेस का तो नया नारा मुझे लगता है, आज के यूपीए का तो मुझे नया नारा लगता है। लाल बहादुर शास्त्री कहते थे जय जवान जय किसान, आज की कांग्रेस कहती है मर जवान मर किसान।
यूपीए सरकार में 2010 से 2013 के बीच 10 जवान जम्मू कश्मीर सीमा पर शहीद हुए तो 2014 से सितंबर 2017 तक यानी भाजपा शासन में 42 जवान शहीद हुए हैं। मोदी सरकार भारत को विश्वगुरु बनाना चाहती थी। फरवरी 2017 में प्रकाश जावड़ेकर ने दावा किया था कि सरकार जीडीपी का साढ़े चार प्रतिशत शिक्षा में खर्च कर रही है, लेकिन आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट बताती है कि 2016-17 में केवल 2.9 प्रतिशत ही खर्च हुए हैं। खर्च करना तो दूर, हकीकत यह है कि पिछले चार साल में मोदी सरकार नई शिक्षा नीति नहीं तैयार कर पाई है। उसके मंत्री बदलते रहे और शिक्षा नीति के लिए एक मंत्री ने एक समिति तो दूसरे मंत्री ने दूसरी समिति बना दी। पिछले चार सालों में दो लाख सरकारी स्कूल बंद हो गए हैं। इतिहास को भी नए तरीके से लिखा जा रहा है। उच्च शिक्षा में रियायत देने के मामले में सरकार फेल रही और देश के अलग अलग विश्वविद्यालयों में छात्र सरकार के खिलाफ सड़क पर उतरते दिखे। तो वादे, दावे और हकीकत आपके सामने हैं। अब चुनावी साल है तो अभी और नए वादे और दावे सुनने को मिलेंगे। उनकी हकीकत 2019 के चुनावों के बाद ही पता चल पाएगी। फिलहाल मोदी सरकार के लिए एक शेर अर्ज है, सुना है सच्ची हो नीयत तो राह खुलती है, सुना है सच्ची हो नीयत तो राह खुलती है, चलो सफर न करें कम से कम इरादा तो करें। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे खबरों के नए आईने के साथ। तब तक देखते रहिए DB Live. नमस्कार।